तो बांग्लादेश के हालात का भारत पर क्या असर हो रहा है? Tin Bigha Corridor के एक गोल चक्कर से भारत का भी ट्रैफिक गुजरता है और बांग्लादेश का भी। यहाँ पर भारत के सीमा सुरक्षा बल के जवान भी मौजूद रहते हैं और बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश के भी। यहाँ मौजूद हमारे सहयोगी Prabhakar Kumar का कहना है कि इस जगह पर दोनों देशों का कानून चलता है।
जी देखिए, इस वक्त हम मौजूद हैं इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर पे। जिस जगह मैं खड़ा हूँ इसे Tin Bigha Corridor कहते हैं। ये बड़ी ही दिलचस्प जगह है और शायद दुनिया में ऐसा इंटरनेशनल बॉर्डर आपको कम ही देखने को मिले। मेरे बाएं और दाएं साइड में इंडिया है और मेरे सामने और पीछे बांग्लादेश है। और ये जो मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ ये एक कॉरिडोर है जो भारत सरकार ने, जब प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, उस समय ये कॉरिडोर दिया गया है बांग्लादेश को मेन लैंड को कनेक्ट करने के लिए उनके इनक्लेव से। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये पीछे का जो इलाका है जो अभी आप देख रहे हैं वो टुक-टुक आता हुआ, वो बांग्लादेश की गाड़ी है। वो एक एनक्लेव है जो 19 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, इलाका है। और ये बांग्लादेश के लोग हैं जो मेनलैंड बांग्लादेश जा रहे हैं। यहाँ से लगभग 400 किलोमीटर पे ढाका है। ये इन गाँवों में रहते हैं बांग्लादेश के लोग। ये जो गाड़ियाँ खड़ी हैं ये बांग्लादेश की हैं, ये बांग्लादेश के लोग हैं जो बांग्लादेश में जा रहे हैं। तो अगर मैं बोलूँ तो ईस्ट से वेस्ट जो गाड़ियाँ जा रही हैं दोनों साइड, वो बांग्लादेश की गाड़ियाँ हैं, और जो नॉर्थ से साउथ गाड़ियाँ जा रही हैं वो इंडिया की गाड़ियाँ हैं। ये बांग्लादेश की गाड़ियाँ हैं, देखिए, जो बांग्लादेश से निकल के बांग्लादेश में जा रही हैं। ये बांग्लादेशी सिटीजन्स हैं जो बांग्लादेश अपने घर को जा रहे हैं, और ये इंडियन सिटीजन्स हैं जो नॉर्थ से साउथ जो रोड आप देख रहे हैं ये चौराहा है। इस चौराहे की बड़ी दिलचस्प कहानी है। मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ यहाँ पे दोनों देश का कानून जो है वो लागू होता है एक तरीके से। अगर मैं यहाँ कानून का उल्लंघन करता हूँ तो दिलचस्प पहलू इसका ये है कि क्योंकि मैं एक भारतीय नागरिक हूँ तो मेरे ऊपर भारतीय कानून लागू होगा। वहीं अगर इस जगह पे कोई कानून का उल्लंघन करता हुआ बांग्लादेशी नागरिक पकड़ा जाता है तो उसके ऊपर बांग्लादेश का कानून लागू होगा। ये बांग्लादेश के वो जो एनक्लेव है, जो एक लैंडलॉक्ड इलाका है, जो चारों तरफ जिसके भारत है, वहाँ से निकल के ये मेनलैंड बांग्लादेश में जा रहे हैं और उनको ये पैसेज दिया हुआ है। ये पैसेज जो है यहाँ आने के लिए इन्हें किसी तरह के कोई डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है और उन्हें ये पैसेज कुछ कंडीशंस के साथ दिया हुआ है जिसमें कि इन्हें अनइंटरप्टेड यहाँ से जाने दिया जाएगा, इनकी कोई फ्रिस्किंग नहीं होगी। इसीलिए आप देखिए बीएसएफ की तैनाती होती है यहाँ पे। बीएसएफ यहाँ पर 24 घंटे तैनात रहती है भारत की तरफ से। और बीजेबी है जो बॉर्डर गार्ड्स बांग्लादेश, वो आपको उस इलाके में, जो थोड़ा मैं अगर आपको कैमरे के नज़र से दिखाऊं तो उस इलाके में वहाँ पे बीजीबी के गार्ड्स होते हैं जो कि बॉर्डर गार्ड्स बांग्लादेश हैं। ये अभी टेक्निकली भारतीय ज़मीन पे हैं।
लेकिन इन्हें यहाँ आने के लिए न किसी तरह के दस्तावेज़ की ज़रूरत है, न कोई वीज़ा पासपोर्ट की ज़रूरत है। इन्हें ये एक सेफ पैसेज मिला हुआ है कि ये भारत के सरजमी से होते हुए अपने उस इनक्लेव में जा सकते हैं जो कि 19 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है, जो चारों तरफ से भारत से घिरा हुआ है। इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पे 3 बीघा कॉरिडोर से Prabhakar Kumar, NDTV के लिए।